जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ADHYAYAN MANTRA के ऑनलाइन पोर्टल पर। मैं हूं रोहित वैदवान, आप हैशटैग बच्चा पार्टी और कुल मिलाकर हम सब ADHYAYAN MANTRA। तो ढेर सारी शुभकामनाएं आपको इस नए वर्ष की। 20 से 21 की ओर बढ़ रहे हैं, कुछ नए कदम आपकी तरक्की में बढ़े और उस तरक्की में नए कदमों को बढ़ाने के लिए हम लाए हैं ADHYAYAN MANTRA के साथ आपको नए 5 कोर्स। और जो है 5 कोर्स में सबसे पहले जो लॉन्च हो रहा है वो है सुपर टेट का परचम। और सुपर टेट का परचम होगा वो परचम जिसमें आज तक की सबसे बड़ी फैकल्टी टीम मिलेगी आपको ADHYAYAN MANTRA की तरफ से। उसके बाद आपको मिल रहा है यूपी टेट, जिसमें आप देखेंगे पेपर 1, पेपर 2, पेपर 2 जिसमें आप एसएसटी और साथ साथ में साइंस भी देखेंगे।
मैं समझ जाऊंगा, देखो हो रहा है।
इसके साथ आपको मिल रहा है राजस्थान का सबसे बड़ा गौरव एग्जाम जिसका नाम है रीट जीत। तो रीट जीत में आप देखेंगे इन तीनों सेक्शन को जो आपको मिलेंगे। इसके साथ साथ इसमें एक नई एंट्री और शुरू हो रही है जो है उत्तर प्रदेश का नया एग्जाम, प्रवक्ता एग्जाम जिसका नाम है जीआईसी। जीआईसी के साथ आप देखेंगे क्या है, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज, जिसमें आपको ये ये सब्जेक्ट मिलेंगे यहाँ, जिसमें आपको इसका जनरल पेपर साथ साथ में इसका क्या मिलेगा सब्जेक्ट। लेकिन एक और बड़ा एग्जाम जिसका नाम है यूजीसी, तो हम लॉन्च कर रहे हैं इस बार अपना नया एग्जाम जो है यूजीसी नेट का जनरल पेपर, और पहली बार इंट्रोड्यूस कर रहे हैं हम इसमें साथ आपके लिए सब्जेक्ट। तो बने रहिएगा ADHYAYAN MANTRA के साथ। और इनकी फीस की जानने के लिए आप देख सकते हैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स, जहां पर आपकी इसकी फीस अवेलेबल होगी। लेकिन सवाल बनता है कि आपको ये सारे कोर्स मिलेंगे कहां, तो इसको सारे कोर्स को कनेक्ट करने के लिए हमने दिया है आपको ADHYAYAN MANTRA कनेक्टेड है, जो आपको मिलेगा प्ले स्टोर पर और साथ साथ में ये मिलेगा आपको वेब पोर्टल पर। इसका मतलब आप मोबाइल पर भी पढ़ सकते हैं और साथ साथ पर लैपटॉप पर भी। सारी वीडियो आपकी डाउनलोडेबल होगी। तो बने रहिएगा ADHYAYAN MANTRA के साथ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार और एक बार फिर नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं।
Sorry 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 sorry. हाँ भाई, very good morning, very good afternoon to all of you, very good afternoon to all of you. Meenakshi, Sona, Pratibha, Pooja, Neena, Mohit, Suman, Priyanka, Geet, Sakshi, आ, Sakshi अब तो आवाज आ रही है भाई, ऐसी बात नहीं है। वीर गुप्ता, ठीक है भाई। आ, नीतू त्रिपाठी भाई वॉइस आ रही है, कोई दिक्कत नहीं। आ, ज्योति बाजपेयी, सुनील यादव जी, मोनिका भारद्वाज, अशमान खान, वसु सिंह, नेहा राजपूत, ठीक है भाई, चलो चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अब वॉइस आ रही होगी, ठीक है भाई, अब वॉइस आ रही होगी। Suman Sharma, very good morning, very good morning, very good morning and very good afternoon to all of you. तो भाई सुनिए फिर से ध्यान से एक बार कि आपकी जो क्लास है वह 30 दिन लगातार रहेंगी। ये हमारी टैगलाइन भी है मेरे प्यारे दोस्तों, यहां पर हमारी टैगलाइन भी है आपकी कि जो क्लास है वो 30 दिन लगातार रहेंगी, ठीक है भाई। चलो मैं आपको एक इंपॉर्टेंट नोटिस बता देता हूं। आपके लिए एक इंपॉर्टेंट नोटिस इस बात के लिए है कि आने वाली एक क्लास और मैं, इस क्लास के बाद में एक क्लास और मैं लूंगा, उसके बाद में आपके जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे वह आपके क्या हो चुके हैं, फिनिश हो चुके हैं। प्रियंका चौहान आपका स्वागत है, ठीक है भाई। तो जो भी student first time, sir you looking cool, अच्छा भाई धन्यवाद। चलो तो एक बात जरा ध्यान से सुनिए कि जो स्टूडेंट नए उनका स्वागत तो खैर है ही और हमेशा से है, और जो पुराने वाले हैं उनका भी स्वागत है, ठीक है। तो एक बार सुनो, नोटिस, इंपॉर्टेंट नोटिस आपके लिए यह है कि आपकी आने वाली एक से दो क्लास में, आने वाली एक से दो क्लास में मैं आपके सीटेट प्रीवियस के सारे क्वेश्चंस करा दूंगा। सर मेरा नाम ले लो, मैं त्रिपुरा से हूं। चिन्मय, अब भाई चिन्मय बोल रहे हैं, भाई चिन्मय आपका स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है भाई आपका, ठीक है। तो ध्यान से सुनो, आ, दो क्लास के बाद में फिर मैं आपका टॉपिक वाइज क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है भाई। टॉपिक वाइज मैं आपके क्वेश्चंस कराऊंगा और तकरीबन मैं फिजिक्स में पंद्रह चैप्टर ऐसे हैं जिनको मैं कराना चाहता हूं। मेरे जो मेरा अपना शेड्यूल है, मैं चाहता हूं कि मैं आपको पंद्रह चैप्टर्स कंप्लीट कराऊं फिजिक्स के, और पंद्रह चैप्टर में पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन अगर मैं कराऊंगा तो लगभग दो सौ पच्चीस क्वेश्चन मैं आपके करवाऊंगा, और आप मेरे सिर्फ ये क्वेश्चन करोगे तो आपका बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स रहेगा, ये मेरा वादा है भाई आप लोगों से, ठीक है। चलिए, हाँ हाँ बिल्कुल नेहा राजपूत, मैं वही बात बोल रहा हूं। दिव्या सिंह आपका भी बहुत बहुत स्वागत है, ठीक है भाई। तो ये बात मैं सभी लोगों को बता रहा हूं, जो भी बात है ये मैं अब टॉपिक वाइज शुरू करने वाला हूं मंडे से, ठीक है भाई। चलो भाई, सर आप मेरे मैसेज को क्यों नहीं देख रहे? भाई क्यों नहीं देखूंगा दिव्या सिंह, किसी से कोई भी दुश्मनी नहीं है, सभी का मैसेज ये है कि जिसका मैसेज दिख जाता है उसका नाम, उसके मैसेज पढ़ लेते हैं, और भाई जिसका निकल जाता है उसका निकल जाता है, ठीक है, कि नहीं? चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अब हम शुरुआत करते हैं क्लास की। बस इतनी सी इंफॉर्मेशन आप लोगों को मैं देना चाहता था, ठीक है भाई। चलिए, तो आज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आपके सामने, जरा ध्यान से देखिए। पहला सवाल, देखिए भाई, तो आज का पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है, आपके सामने, जरा ध्यान से देखिए। क्वेश्चन नंबर वन, ये वैसे क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी, थर्टी सिक्स है, क्योंकि अब तक मैं थर्टी फाइव क्वेश्चंस कंप्लीट करा चुका हूं। ठीक है भाई, आ, आपका पहला क्वेश्चन है क्रायोमीटर यूज्ड एज। हाँ, क्रायोमीटर यूज्ड एज यानी कि जो क्रायोमीटर है उसका उपयोग किसको मापने के लिए किया जाता है। क्रायोमीटर जो है वह एक इंस्ट्रूमेंट है। क्रायोमीटर जो है वह एक इंस्ट्रूमेंट है। क्रायोमीटर एक इंस्ट्रूमेंट है। क्रायोमीटर जो है वो एक इंस्ट्रूमेंट है। इसका यूज आप किस बात के लिए करोगे तो मुझे बताइए, वेरी लो हीट को मापने के लिए, या वेरी लो टेम्परेचर को मापने के लिए, या वेरी लो प्रेशर को मापने के लिए, या वेरी लो एनर्जी को मापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। हेमा सिंह राम राम भाई। चलिए जल्दी से बताइए, फटाफट से जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या आएगा कि जो आपका क्रायोमीटर होता है, जो आपका क्रायोमीटर होता है, इसका उपयोग आप किस बात के लिए करते हो, जल्दी से बताइए। ज्योति बाजपेयी का आंसर आ रहा है very low temperature, very low temperature, very good. Yadav ji कह रहे हैं आंसर सी, देवेंद्र बोल रहे हैं वेरी लो एनर्जी, मोनिका बोल रहे हैं आंसर डी यानी कि वेरी लो एनर्जी। जल्दी से बताइए भाई, फटाफट से जल्दी से आंसर करिए। चलो अब मैं इसके बारे में पहले आपको एक बहुत ही बढ़िया नॉलेज देने वाला हूं। खाली पेज लेकर के साथ में जरूर बैठे, ब्लैंक पेज लेकर के साथ में जरूर बैठे भाई, ठीक है भाई। अब सुनो मेरी बात, देखो यहां पर आ रहा है क्रायोमीटर, यहां पर क्या आ रहा है क्रायोमीटर, आ, ठीक है, आ, यहां पर क्या आ रहा है क्रायोमीटर। तो जरा आ, पेज निकालिए और कुछ बातें लिखिए। तो देखें, अगर मैं यहां बात करता हूं कि आपका जो क्रायोमीटर जो होता है, जो क्रायोमीटर होता है, जो क्रायोमीटर होता है, जो क्रायोमीटर होता है, तो इसमें एक शब्द है क्रायो। तो भाई क्रायो का मतलब होता है क्रायोजेनिक्स से ये वर्ड लिया गया है, यहां से ये जो क्रायो वर्ड है ये क्रायोजेनिक्स से लिया गया है। तो आपने पढ़ा होगा क्रायोजेनिक्स, अगर नहीं पढ़ा तो इन बातों को लिख लीजिए। देखिए क्रायोजेनिक्स जो होती है ये विज्ञान की एक शाखा है, क्रायोजेनिक्स विज्ञान की एक शाखा है। It is a branch of physics, it is a branch of physics, it is a branch of physics. ठीक है भाई, ये ब्रांच है, एक फिजिक्स की ब्रांच है। इसमें हम लोग स्टडी करते हैं, इसमें हम लोग स्टडी करते हैं उन इंजन्स के बारे में, इसमें हम लोग स्टडी करते हैं उन इंजन्स के बारे में जो वेरी लो टेम्परेचर पर ऑपरेट होते हैं, जो वेरी लो टेम्परेचर पर ऑपरेट होते हैं।
ठीक है भाई, तो जो वेरी लो टेम्परेचर पर ऑपरेट होते हैं उन इंजन के बारे में हम स्टडी करते हैं क्रायोजेनिक्स में। अगर हमें उस वेरी लो टेम्परेचर को मापना है, अगर हम उस वेरी लो टेम्परेचर को मापना चाहते हैं तो हम यूज करेंगे क्रायोमीटर का। तो क्रायोमीटर जो है इसका यूज हम करते हैं to measure very low temperature, to measure very low temperature. ठीक है भाई, मेरी बात समझ में आ रही है, मेरी बात समझ में आ रही है। तो जो आपका क्रायोजेनिक्स विज्ञान की जो शाखा है इसके अंदर हम इंजन के बारे में स्टडी करते हैं और ऐसे इंजन जो वेरी लो टेम्परेचर पर ऑपरेट होते हैं। अब यहां से सुनिए कि आपके ये वाले इंजन का यूज हम कहां पर करते हैं। तो जो भी हमारे एरोप्लेन होते हैं, जो भी हमारे हेलीकॉप्टर होते हैं, उन हेलीकॉप्टर में, उन एरोप्लेन्स में, उस रॉकेट में इन इंजन का हम यूज करते हैं। तो ये जो इंजन है वह आपके, वह आपके एरोप्लेन में, वह आपके रॉकेट में इनका यूज हम करते हैं। इन इंजन को क्या बोलते हैं हम फिर हम क्रायोजेनिक इंजन। इस इंजन को हम लोग बोलते हैं क्रायोजेनिक इंजन। और इस इंजन के लिए जो हम फ्यूज, इस इंजन के लिए जिस फ्यूल का हम यूज करते हैं, इस इंजन के लिए जिस फ्यूल का हम यूज करते हैं, इस इंजन के लिए जिस ईंधन का हम यूज करते हैं, उस ईंधन को हम लोग बोलते हैं लिक्विड ऑक्सीजन और लिक्विड हाइड्रोजन। क्योंकि लिक्विड हाइड्रोजन और लिक्विड ऑक्सीजन का जो टेम्परेचर होता है, मिनिमम टेम्परेचर, वह माइनस के एक सौ अट्ठावन ऑक्सीजन के लिए और भाई साहब हाइड्रोजन के लिए आपका माइनस के 175 से माइनस के एक सौ पंचानवे डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो इन टेम्परेचर्स को मापने के लिए जो माइनस के टेम्परेचर है बहुत कम है, इनको मापने के लिए हम यूज करते हैं क्रायोमीटर। तो क्रायोमीटर जो होता है, एक इंपॉर्टेंट बात और सुनेंगे कि जो क्रायोमीटर होता है, एक बात और सुनेंगे कि जो आपका क्रायोमीटर होता है वह मैक्सिमम यानी कि ज्यादा से ज्यादा एक केल्विन ही माप सकता है। हम ज्यादा से ज्यादा सिर्फ एक केल्विन का ही मापन कर सकते हैं, इससे ज्यादा टेम्परेचर का मापन हम क्रायोमीटर से नहीं कर सकते हैं। इसलिए जो भी मेजरमेंट होता है वह हमारा क्रायोमीटर से ही होता है। ठीक है भाई, ये बात क्लियर है। तो सारी बातों को लिख लो, समझ लो। Cryogenics means cryometer, cryometer means बहुत कम टेम्परेचर, और वो टेम्परेचर मैंने यहां पर लिख दिया। इसका यूज होता है रॉकेट, एरोप्लेन और इन सभी के इंजन में। ठीक है भाई, यस रेनू वरवल, क्या नाम है आपका, वेरवाल, ओनली वन केल्विन मैक्सिमम, ये मैक्सिमम वैल्यू है, इससे कम ही टेम्परेचर हम मापेंगे, 0.5 केल्विन, 0.001 केल्विन। तो इतने बहुत ही बेसिक टेम्परेचर मेजरमेंट करने के लिए क्रायोमीटर का यूज किया जाता है। हाँ बिल्कुल हेमा सिंह, बिल्कुल, yes you are absolutely right. मेरी बात समझ में आ रही है? चलो भाई अब मैं बढ़ता हूं आगे की ओर। तो इस क्वेश्चन के बारे में हमने पढ़ा कि जो क्रायोमीटर है वो एक इंस्ट्रूमेंट है और इस इंस्ट्रूमेंट का यूज हम वेरी लो टेम्परेचर मापने के लिए करते हैं। ठीक है भाई, अब आपसे चलिए अब मैं बढ़ता हूं आगे की ओर। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, यानी कि जो ये क्वेश्चन था वो 36 था और ये जो क्वेश्चन है वो है आपका 37। ठीक है भाई, सुनिए 37 क्वेश्चन को पढ़ें। What is the unit of intensity of magnetic field. ठीक है भाई, आ, दिव्या सिंह जी, मैं जो भी बातें साथ साथ बता रहा हूं भाई, मेरी एक बात से सुनो कि देखो मैं बताता हूं थोड़ी सी ज्यादा चीजें, मैं मुझे पता है कि मैं ज्यादा चीजें बताता हूं और वो मैं इसलिए बताता हूं कि आप लोगों को पता लगे कि हाँ वाकई फिजिक्स भी एक इंटरेस्टिंग चीज है। ठीक है, तो साथ साथ लिखते रहेंगे, समझते रहेंगे, क्योंकि मैं अपना हर वर्ड बोलता हूं। प्लीज, तो प्लीज थोड़ा सा एक्टिव रहो भाई, मैं यही बोलूंगा आप लोगों से, ठीक है ना। हाँ चलो, अब जैसे जैसे मुझे मौका मिलता जाएगा उन सारी चीजों के बारे में मैं आपको बताता जाऊंगा। ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का जो मात्रक होता है वह क्या होता है? टेस्ला, वेबर, हेनरी या ऑल ऑफ एबव? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताओ। आ, आयुष अंकित कुमार का आंसर आ रहा है ए, टेस्ला, टेस्ला। वेशु, वैशु का आंसर आ रहा है वेबर, बहुत शानदार, बहुत शानदार। ज्योति वाजपेयी का आंसर आ रहा है ए, सुमन और देवेंद्र शुक्ला, सही है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सर आराम से बोलिए, मोहम्मद फरहान। अब भाई मेरे भाई मोहम्मद साहब, बात क्या है कि अगर मैं धीरे धीरे बोलूंगा तो फिर आपके कमेंट्स आते हैं कि जल्दी जल्दी पढ़ाओ, और जब मैं जल्दी जल्दी थोड़ा तेज बोलता हूं तो फिर आप बोलते हो धीरे धीरे बोलो, और फिर मैं कम कम बोलता हूं तो बोलते हैं थोड़ा डिटेल में बताओ, और जब मैं डिटेल में बताता हूं तो आप लोग बोलते हो कि साहब जल्दी जल्दी करवा दो, हमें ज्यादा क्वेश्चंस करने हैं। तो टीचर हमेशा सस्पेंस में बना रहता है आपके कमेंट्स देखकर। तो मैं यही बोलूंगा कि मैं अपने अकॉर्डिंग पढ़ाना चाहता हूं, ये मेरा मानना है। ठीक है भाई, ये कोई अपना ईगो नहीं है, किसी का भी कोई भी ईगो नहीं है, बहुत ही शानदार तरीके से हम लोग पढ़ना चाहते हैं, ये मेरा मानना। मैं चाहता हूं कि आप लोग ज्यादा से ज्यादा सीखें, और जब आपके एग्जाम में फिजिक्स के क्वेश्चन आए तो आपको सिर्फ एक ही बात ध्यान आए कि ये हमारे सर ने हमें बताया था और इसका आंसर ये होगा। मैं इतने लेवल तक आपको पढ़ाना चाहता हूं विद ऑनेस्टी। ठीक है, तो उसी ही ईमानदारी से आप भी पढ़ेंगे। उम्मीद करता हूं मेरी बात समझ रहे होंगे। ठीक है भाई, <laughs> खंडेलवाल बोल रहे हैं, खुश हो रहे हैं, अरे भाई वाह, चलो भाई ध्यान से सुनो, चलो अब ध्यान से सुनिए। जब देखो मैं एक बात बताना चाहता हूं कि मैंने यहां पर लिखा है इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। इस इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड का भी एक और नाम है, इसका नाम है मैग्नेटिक, मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी। अगर यहां पर मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी लिखा होता, अगर यहां पर, अगर यहां पर चुंबकीय क्षेत्र का घनत्व, अगर यहां पर यह लिखा होता कि चुंबकीय क्षेत्र के घनत्व की यूनिट बताओ, तो भाई अगर यह क्वेश्चन आ जाता कि find the unit of magnetic field density, तो फिर, तो फिर आपको दिक्कत होती है कि नहीं, क्योंकि इसके, क्योंकि इसके बहुत ज्यादा नाम होते हैं। तो इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड भी इसको बोलते हैं, मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी भी हम इसको ही बोलते हैं। ठीक है भाई, अब ध्यान से सुनो, तो इसका फॉर्मूला होता है फाई बराबर बी ए। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, मैं कुछ बातें और बताऊंगा। तो ये जो आपका फाई है इसको हम लोग बोलते हैं फ्लक्स। इस फाई को हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लक्स। अब एक बात सुनो, मैंने एक सवाल पढ़ा था अभी कुछ दिन पहले, तो उसमें हिंदी में भी हम लोग ऐसे करके फ्लक्स लिख देते हैं, लेकिन फ्लक्स इसकी हिंदी नहीं है, ये तो अंग्रेजी की अंग्रेजी हिंदी है। वास्तव में फ्लक्स का मतलब होता है गालक। अब ये सवाल आया एक बार हिंदी में कि भाई साहब गालक का मात्रक बताओ। अब पता ही नहीं था कि गालक किसे कहते हैं। फ्लक्स के बारे में सबको पता है, फ्लक्स के बारे में सबको पता है कि फ्लक्स की यूनिट वेबर होती है, लेकिन वेबर के बारे गालक नाम किसी को नहीं पता था, तो ये आप लिख लेंगे। और इस फ्लक्स की जो यूनिट है, इस फ्लक्स की जो यूनिट है वो होती है आपकी वेबर। क्या होती है? वेबर। तो ये जो वेबर है ये यूनिट किसकी है? फाई की। लेकिन हमसे पूछा है बी का यूनिट, इस बी का यूनिट होता है टेस्ला। लेकिन जो टेस्ला है ये इसका एमकेएस में होता है या इसका एसआई यूनिट होता है। लेकिन अगर इस बी का यानी कि इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड का अगर सीजीएस में यूनिट पूछी जाती है तो सीजीएस में इसकी यूनिट होती है गॉस। तो आप ध्यान रखेंगे इसका जो सही आंसर है वो है ए, टेस्ला। लेकिन टेस्ला इसका एमकेएस या एसआई यूनिट है। अगर आपसे सीजीएस में पूछता तो इसकी यूनिट होती गॉस। क्या होती? गॉस। आपका जो वेबर है ये होता है फ्लक्स का, और जो हेनरी है, हेनरी आपका होता है इंडक्टेंस का। किसका? इंडक्टेंस का, प्रेरकत्व का। अगर आपसे ये कोई पूछता है कि प्रेरकत्व की यूनिट क्या होती है, तो प्रेरकत्व की आपकी यूनिट होती है हेनरी। क्या होती है? हेनरी। तो इन तीनों को लिख लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है ये। ठीक है भाई, चलो अब मैं आगे बढ़ता हूं।
क्लियर है यहां तक? कोई तकलीफ तो नहीं है किसी को? चलिए अब यहां पर देखेंगे क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 है आपका, height at which the value of a gravitational acceleration becomes one fourth one fourth to do that on earth is. कितनी ऊंचाई पर गुरुत्वीय त्वरण का मान पहले मान का एक चौथाई हो जाएगा? कितनी ऊंचाई पर गुरुत्वीय त्वरण का मान पहले का एक चौथाई हो जाएगा? Sir this is for TET. Yes, देखो यहां पर जो भी मैं बातें आपको बता रहा हूं वो लेवल टू के लिए तो हंड्रेड परसेंट है, और भाई साहब इसमें से मैं इसको फिफ्टी परसेंट बोलूंगा लेवल वन के लिए। बिल्कुल ईमानदारी वाली बात है, क्योंकि लेवल वन में फिजिक्स इतनी नहीं आती है, तीन चार क्वेश्चन आ जाएंगे या दो तीन क्वेश्चन आ जाएंगे तो वो यहां से मिल जाएंगे। आप लोग बने रहेंगे हमारे साथ तो ये हमारे लिए भी बेनिफिशियल होगा, है कि नहीं? चलो तो आंसर बताओ, इसका आंसर बताएं ये। हाँ भाई, कितनी ऊंचाई पर गुरुत्वीय त्वरण जो है वह पहले का एक बटे चार हो जाएगा? जल्दी से बताओ, वेरी फास्ट। टू आर, और ज्यादातर जो आंसर आ रहा है वो है टू आर। जल्दी से बताओ भाई, जल्दी से बताएं, जल्दी से बताएं, जल्दी से बताएं, जल्दी से बताइए भाई, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। और जिन लोगों ने क्लास को लाइक नहीं किया वो लाइक भी करो भाई, जिन लोगों ने क्लास को लाइक नहीं किया वो लाइक करें, ठीक है। हाँ सुपर बॉल, ये रुपेश गुप्ता मेरा भाई, बहुत बढ़िया। देवेंद्र शुक्ला का आंसर आ रहा है थ्री बाई टू आर। चलिए भाई अब ध्यान से देखते हैं। देखो जी का फॉर्मूला होता है हमारा G M upon R E plus H का होल स्क्वायर, अगर किसी हाइट पर आपसे जी पूछा जाता है तो। और ये कितना है जी डैश। पहले वाला जो जी था वो कितना होता है आपका simple G M upon R E का स्क्वायर। ये कहां है? On the earth. अगर मैं इन दोनों को डिवाइड कर दूंगा तो जी डैश अपॉन जी बराबर कितना हो जाएगा R E upon R E plus H का होल स्क्वायर। ठीक है भाई, ये फॉर्मूला, हाँ भाई ये फॉर्मूला क्लियर है। अब जी डैश की वैल्यू आपको कितनी दी गई है? वन फोर्थ। कितनी है? वन फोर्थ, यानी कि जी डैश कितना है? एक बटे चार ऑफ जी। ठीक है भाई, अब मैं इस जी डैश अपॉन जी की जगह पर क्या रख दूंगा? एक बटे चार। ये स्क्वायर है, यहां पर ये रूट लग जाएगा R upon R E plus H. ठीक है, ये कितना आ जाएगा? एक बटा दो। ये कितना आ जाएगा? एक बटा दो, क्योंकि रूट से बाहर आ जाएगा। अगर मैं इसको पलट देता हूं, क्रॉस मल्टीपल कर दो, तो क्रॉस मल्टीपल करोगे तो कितना आ जाएगा? टू आर बराबर आर प्लस एच, तो एच बराबर आ जाएगा आपका आर। तो आपका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन।
हाँ भाई समझ में आ रही है बात? तो सही जो आंसर है वो क्या आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन। क्लियर है? हाँ भाई मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात समझ में आ रही है? ये क्वेश्चन क्लियर हुआ? ये आपका सिंपल फॉर्मूला होता है G is equal to G M upon R E plus H का होल स्क्वायर। अच्छा समझ नहीं आया है, चलो अलग से लिख लो, अलग से लिख लो। यहां पर आपका जो ग्रेविटी होता है, आपका जो ग्रेविटी होता है, जो गुरुत्व होता है, इसका फॉर्मूला होता है G बराबर G M upon R square. ठीक है भाई, ये कहां पर होता है? ये होता है स्क्वायर। अब जरा ध्यान से देखो, ये है अर्थ, अर्थ के यहां पर सतह पर सेंटर से आर दूरी पर यहां इसके सरफेस पर जी का मान कितना है? जी। ठीक है जी। अब यहां से कुछ हाइट गया, मैं मान लो एच हाइट ऊपर चला गया और यहां पर कोई पॉइंट है ए, इस पॉइंट ए पर जो जी का मान है वो मैंने मान लिया जी डैश। तो आपसे सवाल में बोला गया है कि यहां पर जो जी डैश का मान है वह एक बटे चार है, ये बात आपसे सवाल में बोली गई है। ठीक है जी। और आपसे बोला गया है कि साहब एच का मान बताओ, what is the value of H, what is the value of h when g dash will be one fourth of g। उस h का मान बताओ जब आपका नया वाला जो g है वह पुराने वाले g का एक बटा चार है। ठीक है, अब मुझे ये वाला फॉर्मूला पता है, तो यही मेरा फॉर्मूला g dash के लिए कितना हो जाएगा GM। अब ये r कहां तक था? यहां से यहां तक, लेकिन यहां से पॉइंट A तक कितना हो जाएगा? R plus h. तो R plus H का स्क्वायर ये वाला। अब मैंने क्या किया, दोनों को डिवाइड कर दिया, तो GM से GM तो कैंसिल हो जाएगा क्योंकि एक जैसे हैं। ठीक है भाई, हाँ भाई बिल्कुल इजी तो है, बट कोई बात नहीं, ट्राई करिए। जो लोग स्टूडेंट नए हैं बहुत ही शानदार तरीके से समझिए। तो कितना हो जाएगा R upon R plus H का होल स्क्वायर, बस इतनी सीधी बात है ये। ठीक है कि नहीं? अब हमें क्या करना है, हमें यहां से वैल्यू दी है कि जी डैश की वैल्यू कितनी है एक बटे चार, तो इसकी जगह पर मैंने एक बटे चार रख दिया और ये स्क्वायर है, जब मैं इसको इधर ले जाऊंगा तो ये रूट में आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा R upon R plus H, और एक बटे चार बाहर निकलेगा तो कितना आएगा एक बटा दो। क्रॉस मल्टीपल कर लो। अरे मैथ नहीं आता है क्या? अरे जोर से बोलो। हाँ भाई, भाई मैथ तो हार्ट होता है, साइंस वाले ध्यान से सुन लो कि mathematics is the heart of selection, क्योंकि जब मैथमेटिक्स अच्छा होता है तो दिमाग ज्यादा काम करता है, तो साइंस हमारे कवाजे में होती है, है कि नहीं? तो भाई मैथमेटिक्स को अच्छे से पढ़ो, कैलकुलेशन करो, छोटी छोटी कैलकुलेशन के सवाल कभी कभी पूछ लिए जाते हैं। हाँ भाई क्लियर है? जल्दी से बताओ भाई, जल्दी से बताओ, क्या अब ये क्लियर है या नहीं, जल्दी से बताइए।
जल्दी से बताइए, जल्दी से। आ गया समझ में, आ गया समझ में। मैथ नहीं आता गुरुजी। अरे भाई मुझे लग रहा है मुझे मैथ भी पढ़ाना पड़ेगा अब। चलो कोई बात नहीं, मैथ्स ढंग से पढ़ो भाई, ये मैं यही बोलूंगा आप लोगों से, मैथ्स बहुत अच्छा होना चाहिए। तो इसका जो आंसर है वो कितना आएगा भाई, आर आएगा। कितना आएगा, आर। ठीक है, चलो अब बढ़ते हैं हम आगे की ओर। Your welcome Hema Singh, your welcome. चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये बायो वाले भाई साहब कल से परेशान है। हार्ट ऑफ साइंस, यस। चलिए भाई अब ध्यान से देखिए question number next, the work done in the half circular path. बहुत ही बढ़िया बढ़िया सवाल है आपके लिए। आ, आपके लिए जो मैं क्वेश्चन यहां पर लेके आ रहा हूं ना वो बहुत ही शानदार सवाल है भाई, ये बात तो अपने दिमाग में डालो, ठीक है। ध्यान से देखो, the work done in the half circular path, अर्ध वृत्ताकार मार्ग में किया गया कार्य कितना होता है? जीरो या एनी फाइनाइट वैल्यू, कुछ भी हो सकता है, वो डिपेंड करेगा कि सर्कल की रेडियस क्या है, डिपेंड ऑन रेडियस, वो डिपेंड करेगा कि उस वृत्त की त्रिज्या क्या है, या इनफाइनाइट होगा या फिर हमेशा निगेटिव होगा। जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। आ, श्वेता सिंह कह रहे हैं, श्वेता सिंह आज तक वाले कह रहे हैं कि सर जी मैथ क्लियर नहीं हुआ। ओके कोई बात नहीं श्वेता जी, हो जाएगा, बी पॉजिटिव, बहुत बढ़िया। हाँ भाई, आ, रोहिणी वर्मा और रेनू का आंसर आ रहा है ए, यादव जी का भी आंसर ए आ रहा है, उमेश कुमार का आंसर बी आ रहा है, रेनू का आंसर ए आ रहा है, बहुत बढ़िया। नीतू त्रिपाठी का आंसर बी आ रहा है, बहुत बढ़िया, शानदार शानदार। राजीव कुमार जी आंसर दे रहे हैं आंसर बी, बहुत बढ़िया। प्रिया कुमारी का आंसर बी आ रहा है, बहुत ही शानदार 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 भाई, बहुत शानदार। रंजना का आंसर बी आ रहा है, लॉक किया जाए ऑप्शन नंबर ए को। चलो आज मैं आपको बताऊंगा कुछ नई बातें। ज्योति वाजपेयी का आंसर भाई बी आ रहा है, तो फिर मुझे समझाना पड़ेगा। चलो ध्यान से देखते हैं भाई, अब जरा ध्यान से देखो, लिख लो जो बातें मैं आपको बता रहा हूं, लिख लो वो सभी बातें मैं जो आपको बता रहा हूं। जरा ध्यान से देखिए, जरा ध्यान से देखिए, नया क्वेश्चन है ये आपके लिए। देखिए सर्कुलर मोशन, आपके प्रीवियस ईयर में जब ये क्वेश्चन आया था तो आपसे कंप्लीट सिलेबस में, सॉरी कंप्लीट सर्कल में वर्क डन पूछा गया था, ठीक है ना। Thank you, thank you Jayashree, thank you. अब आपका जो सवाल ये प्रीवियस ईयर में आया तो आपसे पूछा गया कि एक कंप्लीट सर्कल में वर्क डन कितना होता है, तो आप लोगों ने आंसर लगा दिया कि वर्क डन जीरो होता है। अच्छा, वहां पर वर्क डन जीरो होने के ना बहुत सारे तरीके थे, बहुत सारे तरीके थे कि अगर कोई व्यक्ति यहां से चलेगा, भाई ध्यान से सुनना सभी लोग, अगर ये यहां से चलेगा घूमते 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 हुए ये यहां पर पहुंच जाएगा, तो जिस पॉइंट से चला।
उसी पॉइंट पर पहुंच गया, तो इस केस में आपका डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया? जीरो। विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है हिंदी में विस्थापन, ठीक है भाई। तो जिस पॉइंट से कोई चले और घूम के उसी पॉइंट पर आ जाए तो विस्थापन जीरो होता है, ठीक है भाई साहब। सुनो, और वर्क डन का सूत्र होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है ना। कार्य का सूत्र होता है, लिख लेनी है ये सब बातें, बल गुणा विस्थापन। आपका ये सूत्र क्या होता है? बल गुणा विस्थापन। अब यहां पर विस्थापन क्या है? जीरो, तो आपका वर्क डन क्या हो गया? जीरो। लेकिन ये सवाल कब था? जब कंप्लीट सर्कल था। आज सवाल कुछ बदल के आया है, आज सवाल कुछ बदल के आया है। सवाल आपसे पूछा गया है अर्धवृत्त में कि भाई साहब वो यहां से चलता है और घूमते हुए यहां पर पहुंच जाता है, अगर मान लो इसकी त्रिज्या आर है तो किया गया कार्य बताइए। यस एब्सोल्युटली राइट। तो बताइए भाई क्या होगा इस केस में, इस वाले केस में, इस वाले केस में आपका कार्य क्या होगा? तो देखो अब जरा ध्यान से देखिए, चाहे वो पूरा सर्कल हो, इंपॉर्टेंट बात क्या है, चाहे वो आधा सर्कल हो या किसी सर्कल का एक आर्क हो, चाहे वो सर्कल का एक आर्क हो ए से बी तक, कार्य कहीं से कहीं तक हो, सर्कल के कितने से भी पार्ट में कार्य हो, वर्क डन हमेशा जीरो होगा। वर्क डन ऑलवेज जीरो होगा, वर्क डन ऑलवेज जीरो होगा। ये बात अपने दिमाग में डाल लीजिए। मेरी बात समझ में आ रही है? वर्क डन क्या होगा? हमेशा जीरो होगा। अब आप में से कुछ लोग ये भी पूछना चाहते हैं कि साहब हमेशा जीरो क्यों होगा? क्योंकि आपने एक बात पढ़ी होगी कि जो वृत्त की त्रिज्या होती है वो टेंजेंट के साथ में 90 डिग्री एंगल बनाती है। तो जैसे जैसे कोई भी कण यहां पर आएगा तब भी एंगल 90, यहां पर आएगा तब भी एंगल 90, यहां पर आएगा तब भी एंगल 90। और वर्क डन का फॉर्मूला होता है एफ डी कॉस थीटा, और यहां पर थीटा ऑलवेज क्या रहेगा? 90। यहां पर जो थीटा है वह आपका ऑलवेज क्या रहेगा? 90। इसलिए आपका वर्क डन हमेशा जीरो होगा, चाहे वो आपका सर्कल छोटा है, बड़ा है, छोटा पार्ट है, पूरा है, आधा है, चौथाई है, कुछ भी है, तो हमेशा वर्क डन जीरो होगा। इस बात को दिमाग में डालिए, क्योंकि जब ये सवाल आवेगा तो आपको हमेशा वहां से परेशान करने की कोशिश करेंगे। वो बोलेंगे कि एक चौथाई पार्ट है सर्कल का, तो वर्क डन बताओ, तब भी आपको आंसर जीरो ही देना है। हाँ भाई क्लियर हुआ? कितने लोगों की समझ में ये बात आ गई है मुझे एक बार बता दीजिए। तो इसका जो सही आंसर है वो आएगा जीरो।
हाँ भाई क्लियर है ये बात? हाँ भाई कॉस 90 जीरो, हिमा सिंह कॉस 90 का मान जीरो होता है, कॉस 90 का जो वैल्यू है वह जीरो होता है। हाँ भाई ये बात क्लियर है ना, कॉस 90 की जो वैल्यू है वह हमेशा जीरो होती है, ठीक है भाई, वह हमेशा जीरो होती है, ठीक है। चलिए क्लियर है, क्लियर है ये, बहुत बढ़िया। चलिए I am right, yes you are absolutely right, nice explanation, धन्यवाद धन्यवाद नैनी, धन्यवाद नैनी। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो कुछ लोगों को आप में से ये लग रहा होगा कि ये क्वेश्चन बड़े टफ हैं, हमें इतने बड़े क्वेश्चंस नहीं करने हैं। तो भाई अगर हमें कुछ अचीव करना है तो हमें उस लेवल से थोड़ा सा आगे जाना पड़ेगा। तो अगर मैं किसी अच्छे क्वेश्चन को यहां पर लेके आता हूं तो आप टेंशन में ना आए कि ये हमारी समझ में नहीं आएगा, क्योंकि मैं फुल एफर्ट करूंगा आपके लिए, फुल कोशिश करूंगा एक सामान्य भाषा में उस बात को समझाने के लिए, ठीक है भाई। तो जब जब आपको लगे, जब जब जिंदगी में आपको लगे कि एंगल 90 डिग्री हो रहा है, एंगल 90 डिग्री हो रहा है, तब तब आप आंख बंद करके बोल देना कि साहब किया गया वर्क डन जीरो है, ठीक है ना। चलिए thank you, thank you Jyoti Dahiya. हाँ भाई next question, which will be easier to lift, किसे उठाना आसान होगा, किसे उठाना आसान होगा, 10 kilogram of iron, 10 kilogram of loosely packed weather, या 10 किलोग्राम ऑफ वाटर, या 10, there will be no difference in either case. जल्दी से बताइए किसको उठाना जो है वह आसान होगा, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। तो ये तो आप बचपन से ही पढ़ते आ रहे हो, है कि नहीं, ये तो बात बचपन से ही पढ़ते आ रहे हो, बहुत ही अच्छा। हाँ जी थैंक यू। तो 40 का आंसर जो है वो डी लॉक कर दिया है, there will be no difference in either case. हाँ भाई जल्दी से बताइए किसको उठाना जो है वह आसान होगा। हाँ भाई जल्दी से आंसर दीजिए।
चलो अब मैं बताता हूं। तो भाई इसका जो आंसर है वो आएगा ऑप्शन नंबर बी। इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा option number B. Hema Singh your welcome. हाँ भाई अब ध्यान से देखिए, बताइए क्यों? क्योंकि मास तो बराबर है, मास तो तीनों का बराबर है। यहां पर मास जो है वो क्या है, कांस्टेंट है। मास क्या है यहां पर, कांस्टेंट है। 10 किलोग्राम, 10 किलोग्राम और 10 किलोग्राम। लेकिन बात इस बात पे डिपेंड करती है कि डेंसिटी किसकी ज्यादा है। तो जिसकी डेंसिटी जितनी कम होती है, जिसका घनत्व जितना कम होता है, उसको उठाना उतना ही आसान होता है, उसको उठाना उतना ही आसान होता है, उतना ही आसान होता है। ठीक है भाई, तो यहां पर किसी मास को उठाना डिपेंड करता है, डिपेंड करता है कि उसकी जो डेंसिटी है वह क्या है। ठीक है ना। तो सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा टफ होगा उठाना सॉलिड्स को, सबसे ज्यादा कोशिश करनी पड़ेगी को, सॉलिड को उठाने में, फिर लिक्विड को उठाने में, और फिर उसके बाद वा-, उसके बाद में वेदर को उठाने में, पंख वगैरह, रुई भी बोल सकते हैं आप इसको, ठीक है ना। यस यस, लाइट वेट, यानी कि कहने का मतलब है कि यहां पर मास तो सेम है लेकिन डेंसिटी अपना एक रोल यहां पर प्ले करेगी। Yes absolutely right, yes. हाँ भाई समझ में आ रही है बात, यस। चलिए बढ़ते हैं नए क्वेश्चन की ओर। अब बढ़ते हैं नए क्वेश्चन की ओर। बहुत ही शानदार सवाल है और इस पर इसको हम अच्छे से समझना चाहेंगे भाई, इसको हम अच्छे से समझना चाहेंगे। बताइए answer, the latent heat of ice, बर्फ के लिए गुप्त ऊष्मा कितनी होती है? तो भाई 540 कैलोरी पर ग्राम, 80 कैलोरी पर ग्राम, 540 जूल पर ग्राम या 80 joule per gram. Thank you Shweta Singh, thank you so much. हाँ भाई, हाँ भाई, इसमें से आंसर बताइए। आज मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि वास्तव में लेटेंट हीट होती क्या है। तो पहले तो मुझे आंसर बताओ, पहले तो मुझे आंसर बताओ एंड देन फिर मुझे, भाई देखो इसमें दो तो 80 है और दो ही 540 है, तो थोड़ा सोच समझ के बताइएगा। पूजा भारद्वाज बोल रहे हैं कि सर जी आंसर आएगा सी। शानदार, शानदार भाई, यादव जी कह रहे हैं कि आंसर ए आएगा, मौर्य जी कह रहे हैं आंसर डी आएगा, और परवीन बोल रही है कि आंसर सी आएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। C answer, C answer, D answer, D answer. Latent heat क्या होता है? यस, तो भाई जितने लोगों को नहीं पता है कि लेटेंट हीट क्या होती है, वो अपना एक ब्लैंक पेज निकाल करके हो जाइए तैयार सीखने के लिए कि क्या होता है लेटेंट हीट और क्या होता है स्पेसिफिक हीट। हाँ भाई, अभी तक आंसर दिया है तो हैप्पी खंडेलवाल ने जो आंसर दिया है वो है एकदम करेक्ट। हैप्पी खंडेलवाल और संजू कुमारी का जो आंसर है वो है एकदम करेक्ट। बाकी ज्यादातर लोगों का आंसर गलत है। नीतू त्रिपाठी का आंसर सही है, बहुत बढ़िया। तो सही आंसर है भाई बी आंसर, 80 कैलोरी पर ग्राम, 80 कैलोरी पर ग्राम। ठीक है भाई, चलो thank you Emma Singh, thank you so much. चलिए भाई, अब मैं आपको एक बात बताता हूं, अब जरा ध्यान से देखेंगे। अब हम लोग थोड़ा सा हीट के बारे में पढ़ लेते हैं भाई, ध्यान से देखेंगे सभी जन, और किसी को कोई तकलीफ होगी तो वो मुझे जरूर बताए कि भाई साहब हमें यहां पर तकलीफ हो रही है, और विदाउट हेजिटेशन बोल दे मेरे को। ठीक है भाई, चलो, शर्माना नहीं है, पूछने में नो शर्म। ठीक है भाई, तो एक तरफ हम लिखते हैं लेटेंट हीट, एक तरफ नहीं एक ही तरफ, ठीक है भाई, यानी कि गुप्त ऊष्मा, और एक होती है आपकी स्पेसिफिक हीट, इसको हम लोग बोलते हैं विशिष्ट ऊष्मा। ठीक है भाई, तो पहले तो पढ़ो इसको, शानदार तरीके से समझने की कोशिश करो कि जो आपका, जो आपका लेटेंट हीट होता है, लेटेंट हीट में टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, लेटेंट हीट में टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, लेकिन स्टेट बदल जाता है, लेकिन स्टेट बदल जाता है। लिखो इस बात को। अब आप कहेंगे कि भाई साहब ये स्टेट क्या है, तो स्टेट का मतलब होता है प्रियजनों अवस्था। स्टेट का मतलब होता है अवस्था। अवस्था का मेरा मतलब है कि अगर कोई चीज आइस है तो वह लिक्विड में बदल जाएगी, और अगर कोई चीज लिक्विड है तो वह आइस में बदल जाएगी। किसके कारण? लेटेंट हीट के कारण।
और अगर कोई पहले से लिक्विड है तो वह बदल जाएगा स्टीम में, वेपर में, वाष्प में, भाप में। और अगर कोई वाष्प है, भाप है, तो वह बदल जाएगा लिक्विड में। समझ में आ रही है? लिक्विड में। तो भैया जब जब अवस्था बदलेगी, जब जब अवस्था बदलेगी तो अवस्था बदलने में मेन रोल प्ले करेगा आपका लेटेंट हीट, गुप्त ऊष्मा। समझ में आ रही है? अब इसका एक जनरल एग्जांपल समझो कि जैसे आप अपनी अवस्था बदलना चाहते हो, आप अपनी, ध्यान से सुनिएगा भाई, बहुत ही बढ़िया कहानी है ये। अगर आप अपनी अवस्था बदलना चाहते हो, आप गांव से किसी एक अच्छे सिटी में सेट होना चाहते हो, तो आप सिर्फ तभी सेट हो सकते हो जब आपके अंदर खुद की एनर्जी होगी। You can change its own place due to its own energy. अगर आप अपनी अवस्था में परिवर्तन करना चाहते हो तो आप सिर्फ खुद के दम पर, अपनी एनर्जी के बेसिस पर ही अपनी अवस्था को बदल सकते हो, जिसको बोलते हैं मोटिवेशन, पॉजिटिविटी। और समझ रहे हो ना? तो जब आप खुद सेल्फ स्टडी, तो जब हम केवल यूट्यूब से क्लासें लेते रहें और उसके बाद में खुद उन चीजों को पढ़ें, समझें कि सर ने मुझे ये समझाया, सर ने मुझे ये पढ़ाया, फिर आप खुद से स्टडी करेंगे तो आपकी स्टेट चेंज हो जाएगी। तो स्टेट चेंज करने में अगर आप स्टेट बदलना चाहते हैं तो उसमें कौन सी एनर्जी काम करती है? लेटेंट हीट, गुप्त ऊष्मा। ठीक है, एक होती है आपकी स्पेसिफिक हीट, एक होती है आपकी स्पेसिफिक हीट, एक क्या होती है आपकी स्पेसिफिक हीट। और ये स्पेसिफिक हीट क्या होती है कि इसमें टेम्परेचर तो बदलता है, इसमें टेम्परेचर बदलता है, इसमें टेम्परेचर बदलता है, लेकिन स्टेट नहीं बदलती है, इसमें स्टेट नहीं बदलती है। जैसे इसका एग्जांपल समझो, जैसे इसका एग्जांपल क्या है कि हमने पानी को गर्म किया, हमने पानी को गर्म किया, तो जब हम पानी को गर्म करते हैं, जब हम पानी को गर्म करते हैं तो यहां से हम इसको हीट प्रोवाइड करवाते हैं, यहां से हम इसको हीट प्रोवाइड कराते हैं, और हीट प्रोवाइड कराने से इसका जो टेम्परेचर 25 डिग्री सेंटीग्रेड था वह 25 से 80 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। तो टेम्परेचर बदला, लेकिन अभी भी पहले भी ये लिक्विड था और बाद में भी ये लिक्विड है, पहले भी लिक्विड था, बाद भी ये लिक्विड है, लेकिन आपका टेम्परेचर बदल गया। तो उस एनर्जी को, उस हीट को हम लोग बोलते हैं स्पेसिफिक हीट। बोलो हां या ना?
लेटेंट हीट क्या है? फिर से आओ, लेटेंट हीट बहुत ही मोटिवेट है, मुझे बढ़िया लगती है लेटेंट हीट। लेटेंट हीट का मतलब क्या है? लेटेंट हीट का मतलब है टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, टेम्परेचर ना बदलेगा, स्टेट बदल जाएगी। और स्टेट का मतलब है आइस से लिक्विड में और लिक्विड से स्टीम में। क्लियर हुआ? और सुनो, क्लियर नहीं हुआ तो एक और बात सुनिए, सुनो। This is another way to understanding about the latent and specific heat. देखिए, ये है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ये है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। जब आप जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की बात करते हो तो यहां पर तो आपका जो मैं वाटर की बात कर रहा हूं, मैं वाटर की बात कर रहा हूं, तो जब वाटर जीरो डिग्री से नीचे आता है तो ये आइस बनता है, और जीरो डिग्री और ये हंड्रेड डिग्री से जैसे ही ऊपर जाता है तो ये स्टीम में बदल जाता है, यह वाष्प में बदल जाता है। बोलो हाँ या ना? हाँ भाई, मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात समझ में आ रही है? हाँ भाई, मेरी बात क्लियर है या नहीं ये भी मुझे बताइएगा, ठीक है। अब सुनो, ये वाटर का टेम्परेचर जैसे ही जीरो डिग्री या जीरो डिग्री से नीचे जाएगा तो ये आइस बन जाएगा, हंड्रेड डिग्री से ऊपर जाएगा तो ये स्टीम में बदल जाएगा। तो यहां पर क्या है, टेम्परेचर आपका जीरो डिग्री है और इस जीरो डिग्री टेम्परेचर तो जीरो डिग्री ही रहा, लेकिन ये लिक्विड से आइस में बदल गया। यहां पर आपका टेम्परेचर तो सौ डिग्री ही रहेगा, लेकिन ये आपका लिक्विड से स्टीम में बदल जाएगा। बोलो हाँ या ना? हाँ भाई, मेरी बात समझ में आ रही है ना? तो सुनो, यहां पर जो आइस के पास में लेटेंट हीट होगी, आइस के पास में जो लेटेंट हीट होगी एक कांस्टेंट टेम्परेचर पर, वो होगी आपकी अस्सी कैलोरी पर ग्राम। और यहां पर स्टीम में जो आपकी लेटेंट हीट स्टीम के लिए जो होगी वो होगी आपकी पांच सौ चालीस कैलोरी पर ग्राम। तो अगर वाटर स्टीम में बदलना चाहता है तो उस समय पर उसको लेटेंट हीट कितनी होगी, पांच सौ चालीस। और जब वो आइस लिक्विड से आइस में बदलेगा तो उसकी लेटेंट हीट होगी अस्सी कैलोरी पर ग्राम। अब मुझे बताओ कि ये डाउट्स जितने भी आपके दिमाग में अब तक चल रहे थे, जो भी डाउट्स आपके दिमाग में अब तक चल रहे थे, क्या वो क्लियर हैं या नहीं? सबसे ज्यादा घटाव चार डिग्री पर। अब फारूक अंसारी साहब, अंसारी साहब मैं एबनॉर्मल एक्सपेंशन इन वाटर की बात अभी नहीं कर रहा हूं, but you are right, absolutely absolutely right now, बिल्कुल सही बोल रहे हो आप, लेकिन वो हम बात करेंगे तब जब हम एबनॉर्मल एक्सपेंशन के बारे में बात करेंगे। हाँ भाई, जल्दी से मुझे एक बार बता दो। उम्मीद करता हूं कि जो लेटेंट हीट थी ना, ये बचपन में हमारी कभी क्लियर नहीं हुई थी।
ये बचपन में हमारी कभी क्लियर नहीं हुई थी, सच बात तो ये है, अगर ईमानदारी वाली बात करें तो। लेकिन उम्मीद करूंगा कि आज आपके सभी लोगों का ये क्लियर हो गया होगा। हाँ भाई, समझ में आ रहा है? तो इस बात का, इस बात के बदले में लाइक तो आपको करना पड़ेगा। सर कभी नहीं भूलेंगे, बिल्कुल यही बात है, यही बात है। तो भाई जिन लोगों ने लाइक ना किया लाइक भी करो, और जो टॉपिक आप सबसे पहले चैप्टर वाइज पढ़ना चाहते हो, जो टॉपिक आप चैप्टर वाइज सबसे पहले पढ़ना चाहते हो, हाँ भाई, जो टॉपिक आप, दूसरा एग्जांपल रिपीट कर दिए पूजा चौहान, बिल्कुल करता हूं अभी मैं, ठीक है। जैसे मैं ये क्या बोल रहा था, मैं बोल रहा था कि जो टॉपिक आप सबसे पहले थ्योरी में पढ़ना चाहते हो वो टॉपिक कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करोगे आफ्टर क्लास। क्लास के बाद में कमेंट वमेंट सही से कर दिया करो भाई, ठीक है। और लाइक तो आपको करना ही है, और भाई जिसको दिक्कत हो रही हो, गलत लग रहा हो, समझ में नहीं है तो वो डिसलाइक भी करेगा, इसमें क्या है। तो जिसको अच्छा लगेगा वो करेगा लाइक, और जिसको लगेगा गंदा वो करेगा डिसलाइक, ठीक है। तो वो मुझे टॉपिक के नाम आप बता देंगे। हाँ भाई, इसको एक बार फिर से समझ लो। ये है जीरो डिग्री, तो जीरो डिग्री पर क्या होता है कि जो लिक्विड है वो हमारा आइस में बदलता है, ये एक पॉइंट है हमारा, ठीक है। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर हमारा जो लिक्विड है वो आइस में बदल जाता है। तो यहां पर टेम्परेचर तो हमारा फिक्स हो गया जीरो डिग्री, तो टेम्परेचर तो हो गया फिक्स, लेकिन अवस्था बदल गई, लिक्विड से आइस में आ गया। जब ये लिक्विड से आइस में आ गया तो उसके पास में अपनी एक इंटरनल एनर्जी होगी, उस इंटरनल एनर्जी को हम लोग बोलते हैं 80 कैलोरी पर ग्राम। लेकिन अगर आपने टेम्परेचर बढ़ाते गए बढ़ाते गए बढ़ाते गए और 100 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया, और जैसे ही वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंचेंगे तो आपका लिक्विड बदल जाएगा बाष्प में। भाइयों बहनों समझ में आ रही है? तो वो आपका बदल जाएगा स्टीम में। और टेम्परेचर यहां पर कितना है, 100 डिग्री, तो 100 डिग्री भी आपका क्या है, कांस्टेंट, लेकिन अवस्था आपकी फिर से चेंज हो गई, लेकिन उसके लिए एनर्जी कितनी है, 540 कैलोरी पर ग्राम, ठीक है भाई। चलिए भाई, तो जो भी टॉपिक आपको पढ़ने हैं वो कमेंट सेक्शन में आप जरूर लिखेंगे क्लास के बाद में। आई होप सो कि आप लोग बहुत ही इंटरटेन कर रहे होंगे इस फिजिक्स की क्लास के साथ में, और आपके जितने भी डाउट्स थे वो क्लियर हो रहे होंगे, क्योंकि मैं इतनी कोशिश जरूर करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है भाई। चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी हम बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में। So thank you very much and thank you all of you, ठीक है भाई, चलो थैंक यू वेरी मच।